Good morning students. Today I am going to start chapter 4 Tick Tick Tick. Pempos and Sajia were discussing whose home is farther from school. Pempos और साजिया आपस में डिस्कसिंग कर रहे थे किसकी दूरी घर से स्कूल की ज़्यादा है। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं पेम्पोस और साजिया दोनों आपस में बातचीत कर रहे हैं। पेम्पोस कर रहा है I have to walk for five minutes to reach school और साजिया कर रही है I just walk for two minutes to reach school. Pempos क्या कर रहा है कि मैं जो हूँ स्कूल पाँच मिनट में पहुँच जाता हूँ और साजिया क्या कर रही है कि मैं स्कूल जो हूँ दो मिनट में पहुँच जाती हूँ। तो इस पर कह रहा है पेम्पोस, यहाँ पे आप देख रहे हैं पिक्चर्स में, पेम्पोस कह रहा है impossible your home is farther farther from school और साजिया कह रही है but I checked my watch. कि पंपोस कह रहा है ये इम्पॉसिबल है कि तुम्हारा जो घर है दूर है स्कूल से, but I checked my watch, लेकिन साजिया कह रही है कि मैंने अपना वॉच चेक किया है। अब वो साजिया बता रही है, यहाँ पे आप देख रहे हैं कि I start for school at seven o'clock और यहाँ पे आपको टाइम दिए गए हैं, ये टाइम कितने शो कर रहे हैं तो सेवन ओ क्लॉक यानी सात बज रहे हैं इस घड़ी में। तो जब वो सात बजे चलना शुरू करती है तो when I reach school the minute hand points at two, तो देख रहे हैं आप जैसे कि मिनट हैंड्स कहाँ पे चले जाते हैं, टू पे, इस पिक्चर्स में आप देख रहे हैं। तो ये टाइम बता रही है, सो शुडंट it be, यहाँ पे आपको टाइम बता रही है, so shouldn't it be two minutes past seven और सेवन टू, तो क्या यह से सात बजकर दो मिनट नहीं होना चाहिए, यानी टू मिनट्स पास्ट सेवन नहीं होना चाहिए, तो क्या ये seven two minutes past seven होगा? तो नहीं होगा, क्योंकि ये सेवन टेन का शो कर रहा है time. Come to the next page number. अब देखिए यहाँ पे फिर से ये लोग डिस्कस कर रहे हैं पेम्पोस और Sajia, you are wrong, you reach school at seven ten, how. अब पेम्पोस बता रहा है कि तुम गलत हो, तुम स्कूल जो हो सेवन टेन में पहुंचती हो। तो ये साजिया कह रही है कि हाउ कैसे। तो यहाँ पे देखिए फिर से डिस्कस कर रहा है पेम्पोस और Sajia, can you can you see these thin lines between the numbers, yes so what. क्या आप देख सकते हैं ये थिन लाइंस को बिटवीन द नंबर्स, नंबर्स के बीच जो थिन लाइंस हैं, जैसा कि आप लोग यहाँ इस पिक्चर्स में देख रहे हैं, यहाँ इस पिक्चर्स में देख रहे हैं, यहाँ पे आपको बहुत सारे थिन लाइंस दिए होंगे।
तो the minute hand move across ten lines after twelve. तो मिनट हैंड क्या होता है, टेन लाइन्स मूव करता है across ten lines after twelve, so it is ten minutes past seven. तो ये कितना समय बता रहा है, तो ये समय आपका हो जाएगा सेवन टेन। तो यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा, ये सेवन टेन, ठीक है। I start for school at seven. अब फिर ये बता रहा है पेम्पोस कि मैं टाइम जो हूँ शुरू करता हूँ सेवन ए एम में स्कूल जाने के लिए, और कब पहुँचता हूँ, I reach at seven five. See the minute hand moves across five lines, और मैं स्कूल पहुँचता हूँ सेवन पास्ट फाइव में। तो मिनट हैंड्स कितने मूव किए अक्रॉस फाइव लाइन्स, जैसा कि आप लोग यहाँ इस पिक्चर्स में देख रहे हैं। यहाँ पे ये कितना टाइम बता रहा है सेवन, और यहाँ पे ये टाइम कितना बता रहा है सेवन फाइव, ठीक है। Practice time, question number first, three friends read time from a clock, who is right. अब यहाँ पे तीन दोस्त हैं और आपस में डिस्कस कर रहे हैं क्लॉक में कि समय बता रहे हैं कि वो कितना समय हो रहा है, जैसा कि आप लोग यहाँ इस पिक्चर्स में देख रहे हैं। तो चीकू का टाइम है, बिट्टू का टाइम और पिंकी का टाइम है, ठीक है। तो चीकू का टाइम देखिए क्या सही है, ट्वेल्व थ्री बता रहा है, बिट्टू ट्वेल्व फिफ्टीन बता रहा है और पिंकी थ्री। तो हम लोग देख रहे हैं वॉच में कि ये कितना टाइम शो कर रहा है, थ्री। तो किसका राइट हो जाएगा, पिंकी का। फिर सेकंड में देखते हैं, चीकू कितना बता रहा है, seven twenty five, Bittu five seven और पिंकी फाइव थर्टी फाइव। तो किसका टाइम सही है, तो इसका टाइम सही है फाइव थर्टी फाइव, ठीक है। उसके बाद आपका है फिर नीचे क्वेश्चन है चीकू, बिट्टू और पिंकी का। तो चीकू का टाइम है three thirty five, Bittu seven three और पिंकी सेवन फिफ्टीन। तो किसका टाइम सही हो जाएगा, पिंकी का seven fifteen. My dear student, this is over for today and in the coming video we will continue the chapter. Till then keep watching my video. Thank you.